हेलो स्टूडेंट, यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है ये आपका कह रहा है suppose the spheres A and B in exercise twelve have identical sizes. तो Exercise twelve क्या था हमारा वो देख लेते पहले। तो देखिए Exercise twelve में हमारा क्वेश्चन ये था। तो इसमें कह रहा है कि suppose the spheres A and B have identical sizes, a third sphere of the same size but uncharged is brought in contact with the first, then brought in contact with the second and finally removed from both. What is the new force of repulsion between A and B? Okay, देखिए पहले वाले क्वेश्चन में कह रहा था दैट कि हमारे पास दो स्फेयर्स थे, एक A था और एक B था, और इनके बीच की जो सेपरेशन थी वो थी फिफ्टी सेंटीमीटर, और दोनों की चार्जेस हमें दी हुई थी, सिमिलर चार्जेस थी दोनों पे, मान लो Q और Q given थी चार्जेस। ये यहाँ पे चार्जेस हमारी पहले जितनी थी six point five into ten power seven, दोनों सेम थे दोनों पे चार्जेस। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि अगर हमने एक third sphere लिया और वो third sphere भी सिमिलर है किसके, तो A और B के सिमिलर है, उसको पहले हमने टच करा दिया A के साथ। तो ध्यान देना दैट कि यहाँ पर दोनों आइडेंटिकल हैं और यहाँ पर A जो है चार्ज है लेकिन C charge नहीं है। तो जब इन दोनों को हम लोग टच कराएंगे तो दोनों चार्ज आधा आधा बांट लेगा ड्यू टू कंडक्शन, ठीक है। तो ये हमने मेथड्स ऑफ चार्जिंग में पढ़ा था कंडक्शन, that कि अगर दो सिमिलर बॉडीज़ को टच कराते हैं तो उनका टोटल चार्ज आधा हो जाता है। तो यहाँ पर टोटल चार्ज दोनों को मिला करके ए और सी को मिला करके क्यू है, तो दोनों को टच कराने के बाद ये चार्ज क्यू नहीं रहेगा बल्कि आधा आधा बढ़ जाएगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि इसको ए से तो टच करा दिया, अब इसे उठा करके ले जाना है बी के पास और उससे भी टच कराना है। तो अब इस सी को यहाँ से ले चलो और बी से टच कराओ, तो सी को यहाँ से ले चलो और बी से टच कराओ, ठीक है। अभी सी की चार्ज क्यू बाई टू है और बी की चार्ज पहले से क्यू है, तो टोटल चार्ज इनकी कितनी हो जाएगी, इनकी टोटल चार्ज हो जाएगी Q plus Q by two, बोले तो थ्री क्यू बाई टू। तो ये जो थ्री क्यू बाई टू है ये दोनों में आधा आधा बढ़ जाएगा, मीन्स टोटल चार्ज आधा आधा बढ़ता है। तो अब यहाँ पर जो चार्ज हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री क्यू बाई टू का आधा, मतलब कि इस पे आ जाएगा थ्री क्यू बाई फोर और इस पे भी आ जाएगा थ्री क्यू बाई फोर। और फाइनली कहा गया है दैट कि इसे पूरी तरह से यहाँ से हटा देना है, तो इसे पूरी तरह से यहाँ से हटा दो। तो अब हमारे पास जो चार्जेस हो गए हैं A और B के, वो हो चुके हैं Q by two और थ्री क्यू बाई फोर। अब इनके बीच में हमें फोर्स निकालना है, तो फोर्स इक्वल्स टू क्या फॉर्मूला होता है, K Q one Q two upon R square. Okay, तो K Q one Q two upon R square. तो हम लोग यहाँ पे फोर्स इक्वल्स टू के की वैल्यू कितनी होती है, nine into ten to the power nine. A की charge three Q by two, B की charge three Q by four, और दोनों के बीच की सेपरेशन फिफ्टी सेंटीमीटर थी, तो उसे सेंटीमीटर में ना रख के क्वेश्चन में गिवन था फिफ्टी सेंटीमीटर इस क्वेश्चन में, तो फिफ्टी ना रख करके उसे मीटर में रखेंगे, पॉइंट फाइव रखेंगे वहाँ पे, तो पॉइंट फाइव का square. Okay, now force equals to हो जाएगा, यहाँ से आप देख लो that nine four nine into ten to the power nine upon four into two eight, और नीचे कितना आएगा पॉइंट टू फाइव इंटू ऊपर नाइन आएगा, नाइन क्यू स्क्वायर। ओके, ये आ रहा है हमारा, ये nine into ten power nine, ये फोर इंटू टू एट और ये पॉइंट टू फाइव, और ऊपर में three into three nine Q square. ठीक है, तो यहाँ से आप देखो that eighty one into ten to the power nine upon eight into zero point two five into Q square. Q की वैल्यू कितनी थी, six point five into ten to the power minus seven का स्क्वायर। ठीक है, अब हम लोग इसे सॉल्व कर देते हैं, तो फोर्स इक्वल्स टू आ जाएगा eighty one divided by eight and divided by point two five, okay, into six point five into six point five. Okay, so one seven one one point one two into nine और उधर से माइनस चौदह, तो minus fourteen plus nine minus five, तो यहाँ से कितना आ गया, आप इसको डेसिमल को आगे ले आओ, है ना, ताकि आपका आंसर जो है साइंटिफिक नोटेशन में आ जाए। तो आप यहाँ पे इसको आगे ला सकते हो। ओके, हमने यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक किया है, ये जो आ, मुझे दिख गया यहाँ पे Q जो है ना, ये मैंने थ्री क्यू यहाँ लिख दिया था, एक्चुअल में A की जो चार्ज है वो तो Q by two है ना, तो यहाँ पे Q by two होगी, that means कि आपको यहाँ पे थ्री ही लिखना है। Okay, so nine into three twenty seven. ठीक है, ये कैलकुलेशन मिस्टेक हमारा यहाँ पे हुआ है, तो आप इसे ट्वेंटी सेवन लिखोगे। नाउ अब आप इसको one seven one one point one two divided by three five seventy, तो ये एक्चुअल में five seventy point three seven into ten to the power minus five होगा। दो जीरो दो डेसिमल आगे ले आओ तो five point seven zero into ten to the power minus three newton हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा फाइनल आंसर आएगा। Okay, I hope that this clear it out. Thank you, thank you so much for watching.